हेलो दोस्तों, welcome to my YouTube channel. दोस्तों, आज हम पढ़ेंगे evolutionary changes in the pattern of the heart among the vertebrates. मतलब इवोल्यूशन के दौरान जो हार्ट के चैम्बरों में चेंजेस हुए हैं उसको आज हम जानेंगे। पहले हम चलते हैं एक्वेटिक में। एक्वेटिक जो फिश होती है हमारी एक्वेटिक में आती हैं। एक्वेटिक फिश के पास दो चैम्बर होते हैं दोस्तों, और जो कि जो दो चैम्बर होते हैं वो होते हैं वर्टिकल और atrium. V for vertical, A for atrium. इसमें सिंगल सर्कुलेशन होता है, गिल से सांस लेती हैं, जो मछलियाँ होती हैं वो गिल से सांस लेती हैं दोस्तों। और इन इन फिशेस हार्ट इसका वीनियस हार्ट होता है। वीनियस हार्ट होता है because it contain only deoxygenated blood. Fish में जो वीनियस जो हार्ट होता है बिकॉज ये जो होती हैं डीऑक्सीजनेटेड ब्लड कंटेन करती हैं, मतलब उसके पास ऑक्सीजन वाला ब्लड नहीं होता है, ऑक्सीजनेटेड ब्लड नहीं होता है, सिर्फ डीऑक्सीजनेटेड ब्लड होता है। अब फिर आ जाते हैं हम लोग एम्फीबियन। एम्फीबियन वो जंतु होते हैं जिसके पास थ्री चैम्बर होता है दोस्तों। और एक चीज़ और होता है एम्फीबियन में, जो कि एम्फीबियन ज़मीन पे भी रह सकते हैं और ज़मीन पे भी रह सकते हैं और पानी में भी रह सकते हैं। जब ये पानी में रहते हैं तो ये स्किन से भी सांस लेते हैं, गिल से भी सांस लेते हैं, और जब ज़मीन पे आते हैं फिर उसके बाद ये लंग से सांस लेने लगते हैं। इनके पास दो आर्ट्रियम होते हैं, एक वेंट्रिकल होता है। और इनके, इनका जो होता है सर्कुलेशन जो होता है इनकम्प्लीट डबल सर्कुलेशन होता है। और फिर दोस्तों हम बढ़ते हैं, आते हैं रेप्टाइल्स पे। रेप्टाइल्स जो होते हैं हमारे थ्री चैम्बर्स होते हैं इनके पास, जो कि एक्सेप्ट मतलब इस छोड़कर क्रोकोडाइल को छोड़ के, और इन क्रोकोडाइल में फोर चैम्बर्स होते हैं। और जितने भी रेप्टाइल्स, रेप्टाइल्स मतलब रेंगने वाले जंतु, जो रेंगते हैं, जो रेंगने वाले जंतु होते हैं, जैसे स्नैक भी कह सकते हैं, वो भी रेप्टाइल्स हैं। और हमारा जो छिपकली है, छिपकली भी ये रेप्टाइल्स है दोस्तों। इसमें भी आर्ट्रियम दो होते हैं, एक वेंट्रिकल होता है, और इसमें भी इनकम्प्लीट डबल सर्कुलेशन होता है। फिर बढ़ते हैं दोस्तों बर्ड्स एंड मैमल्स पे। बर्ड जो होती है हमारी उड़ने वाले बर्ड्स होते हैं, इनको एप्स भी कहते हैं, मतलब जो पक्षी होती हैं। और मैमल्स मतलब स्तनधारी जंतु होते हैं मैमल्स, जो अपने बच्चों को दूध पिलाते हैं और उनके शरीर पे हेयर भी होते हैं दोस्तों, उनको मैमल्स कहते हैं। मैमल्स जो होते हैं लंग से सांस लेते हैं, उनके पास दो आर्ट्रियम होते हैं और दो वेंट्रिकल होते हैं, इनका डबल सर्कुलेशन होता है। और ट्रू जो चैम्बर हार्टेड होते हैं यही होते हैं, और इनका डबल सर्कुलेशन ट्रू होता है। थैंक यू दोस्तों।